आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपके साथ क्लास 9th प्लिनोमिल चेप्टर केकसाई 2.5 का कुछ इंपोर्टेंट कोईशन आपके साथ डिसकस करने जाड़ा हूँ इस कोईशन में बिसिकली क्या बोल गया आपको वेरिफाई करना है कि xq plus yq is equal to x plus y into x square minus x square plus y square या इस कोईशन में ये भी आपसे पूचा जा सकता था कि फेक्टराइज xq plus yq ता आपको इसका फेक्टर करके ये आपको लाना होता तो चले देखते हैं इस कोईशन को हम कैसे solve करते हैं देखिए फर्ट कोईशन में आपके साथ पहले discuss करने जाड़ा हूँ देखिए हमें एक identity पता है we know that क्या जानते हैं कि a plus b का all cube that is let's say x plus y का all cube क्या होता है x cube plus y cube plus 3xy into x plus y अब यहां आप देख सकते है नो x plus y का whole cube और यह plus 3xy into x plus y को लेट से ट्रांसफर करते हैं तो यह plus किसमें change हो जागा minus 3xy into x plus y एक बात आप ध्यान रखिएगा कि जब हम इस पूरे के पूरे टर्म को इधर ट्रांसफर करेंगे तो यह plus plus ही रहेगा गलती से बहुत शुर्ण क्या करते हैं इस plus को minus में exchange कर देते हैं आपको यह change नहीं करना है basically इसके सामने का जो यह sign हो जाएगा minus में यह sign change नहीं करना है और यह equal हो जाग इसके x cube plus y cube के अब आप देख सेथ x plus y को होल को इस्टर में भी है और x plus y इस्टर में भी है तो हम x plus y को easily common कर सकते हैं x plus y अगर हम common करते हैं तो bracket में हमारे पास क्या हो जाएगा x plus y whole square minus 3xy will be equal to x cube plus y cube x plus y और आपको पात x plus y को होल सकोर क्या हो जाएगा x square plus 2xy plus y square minus 3xy will be equal to x cube plus y cube x plus y into x square plus 2xy minus 3xy will be equal to minus xy plus y square is equal to x cube plus y cube यही रिजल्ट हमें लाना भी था कि x cube plus y cube is equal to x plus y into x square minus x y plus y i hope कि आपने इस question को अच्छे समझा होगा और आप question number 2 को एक बार खुद से try कीजिए अगर आप इस question कर पाते हैं very good अगर आप इस question को solve नहीं कर पाते हैं तो please comment in this video then i will solve this question for you thanks bye bye